हेलो फ्रेंड्स वेलकम डू मैं चैनल आज के इस वीडियो में हम क्लास एर्थ के जगर ओफी चैप्टर फूर्थ इंडस्ट्रीज के बारे में पढ़ेंगे क्या आपने कभी ये सोचा है कि लिखने की जो कौपी होती है आप उसका इस्तमाल में लाते हैं वो वी निर्मार की लंबी प्रक्रिया के बाद आपके पास पहसती है इसके जीवन के सुरवात व्रिच से होती है उसे काटा जाता है और लुगदी मील तक ले जाये जाता है साथ मिलाया जाता है और अंततह मशीनों के द्वारा कागच के रूप में परिवर्टित किया जाता है ये कागच प्रेस में जाता है जहां रसाइनों से निर्मित स्याही का इस्तमाल पेच पर रेखाएं छापने में किया जाता है इसके बाद प्रिस्टो को अभ्यास पुस्तिका के रूप में बांध कर और पैक करके बिक्री के लिए बजार भेज दिया जाता है और अंत में ये आपके हातों में पहुसती है Secondary Activities or Manufacturing Change में कच्छे माल को लोगों के लिए अधिक मुले के उत्पादों के रूप में परिवर्टित किया जाता है जैसा कि आपने देखा लुगदी कागच के रूप में और कागच अभ्यास पुस्तिका के रूप में वे निर्मार प्रक्रिया के दो चरण को प्रदर्शित करते हैं Industry means उत्द्योग इसका संबंद आर्थिक गतिवीधी से है जोकी वस्तूओं के उत्पादन, खनी जोके निशकरशर या सेवाओं की ववस्ता से संबंदित है इस प्रकार लोहो और इस्पात उत्द्योग वस्तूओं के उत्पादन में से संबंदित है कोईला खनन उत्द्योग कोईले को धर्ती से निकानने से संबंदित है और पर्रिटन सेवा देने से संबंदित उत्द्योग है Classification of Industries यानी की उद्द्योगो का वरगी करड़ उद्द्योगो का वरगी करड़ कच्चा माल, अकार और स्वामित्व के अधार पर किया जा सकता है Raw Materials कच्चा माल कच्चे माल के उप्योग के आधार पर उद्योग क्रिशी अधारित खनिच, अधारित समुंद्र अधारित और वन अधारित हो क्रिशी अधारित उद्योग कच्चे माल के रूप में वनस्पती और जन्तु अधारित उत्पादों का उप्योग करते हैं खात संसाधन वनस्पती तेल, सूती वस्त्र, डेरी, उत्पाद और चर्म उद्योग रिशी अधारत उद्योगों के ही एक्जामपल्स हैं खनेज अधारत उद्योग प्रात्मिक उद्योग है जो खनेज अयसकों का उप्योग कर्चे माल के रूप में करता है इन उद्योगों के उत्पाद अन उत्पाद को उद्योगों का पोशड करता है आयसक से निर्मित लोहा खनेज अधारत उद्योग का उत्पाद है ये कई अन उत्पादों के वे निर्माड के लिए एक अच्छे माल के रूप में प्रियोक्त किया जाता है जैसे कि भारी मशीनों, भवन निर्मार, समाग़ी और रेल के डबबे बनाने में समंद्र अधारित उद्धयोग सागरों और महा सागरों से प्रापत उतपादों का उपयोग कच्छे माल के रूप में करते हैं समुंद्री खाद प्रसंसकरण उद्योग और मस्य तेल निर्माड इसके कुछ एक्जामपल्स है वन अधारत उद्योग वनों से प्राप्त उत्पात का उप्योग कच्छे माल के रूप में करता है लुगदी और कागच औसद रसायन फनीचर और भवन निर्माड वनों से संबंदित उद्योग है आकार में इसके साइच की बात की जाए तो ये उद्योग के आकार का तात पर निवेश की गई पुन्जी की रासी नियोजित लोगों की संख्या और उत्पादन की मात्रा से है आकार के अधार पर उद्योगों को दो भागों में बाटा जा सकता है एक लगू आकार के उद्योग और ब्रिहत अगार के उद्योग कोटेर या घरेलो उद्योग छोटे पैमाने के उद्योग हैं जिसमें दस्तकारों के द्वारा उत्पादों का निर्माड हास से होता है टोकरी बुनाई मिट्टी के बर्दन और कई हस्तनिर्मित वस्तुएं कोटेर उद्योगों के ही एक्जामपल्स हैं बड़े पैमाने के उद्योग जो बड़ी मातरा में वस्तुओं का उत्पादन करते हैं उनकी तुनला में छोटे पैमाने के उद्योग कम पुन्जी और प्रद्योगी की का उप्योग करते हैं बड़े पैमाने के उद्योगों में पुन्जी का निवेस अधिक और प्रयुक्त प्रद्योगी की उचिस तरिये होती है रेसम बुनाई और खाद प्रक्रमड उद्योग लगू पहमाने के उद्योग है और्टो मुबाइल और भारी मशीनों का उत्पादन बड़े पहमाने के उद्योग है इस फिगर में आप देख सकते हैं मखाने के खाद प्रक्रमड की अवस्थाइं दिखाई गई हैं इस तरह से मखाना बनाया जाता है ओनर्शिप यानि कि स्वामित्व के अधार पर उद्योगों को नीजी छेत्र राज्य स्वामित्व या राजनितिक छेत्र संयुक्त छेत्र और सहकारी छेत्र में वर्गे कृत किया जा सकता है स्वामित्व और सारजनिक छेत्र के अधार पर उद्योगों का स्वामित्व और संचालन सरकार द्वारा होता है जैसे कि हिंदूस्तान, Aeronautics Limited और Still Authority of India Limited संयुक्त छेत्र के अधार द्वारा होता है मारूती उद्ध्योग लिमिटेड संयुक्त छेत्र के उद्ध्योग का एक उधारण है सहकारी छेत्र के उद्ध्योगों का स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादको या पुर्तिकारों, कामकारों या दोनों द्वारा होता है आनन्द मिल्क यूनियन लिमिटेड और सुधा डेरी सहकारी उपकरम के उत्तम उधारण है फैक्टर्स अफेक्टिंग लोकेशन ओफ इंडस्ट्रीज लोकेशनल फैक्टर्स फॉर इंडस्ट्री यहां फिगर में आप देख सकते हैं फर्स्ट इस रॉव मैटेरियल, सेकेंड लेबर, कैपिटल, मार्केट, पावर, लैंड, ट्रांस्पोर्ट फैक्टर्स अफेक्टिंग लोकेशन ओफ इंडस्ट्रीज वो कारक जो उध्योगों की अवस्थिती को प्रभावित करता है कच्चे माल की उप्लब्धता, भूमी, जल, श्रम, सक्ती, पून्जी, परिवहन और बजार है उध्योग उन्हीं स्थानों पर केंद्रित होते हैं जहां इन में से कुछ या वो सभी कारक असानी सो उप्लब्ध होते हैं कभी-कभी सरकार कम दाम पर विदो तो प्लब्धता कम परिवहन लागत और अन्य अवसन रचना जैसे प्रोसाहन प्रदान करती है ताकि पिछडे छेत्रों में भी उध्योग स्थापित हिया जा सके अध्योगी की करड़ से प्राय नगरों और सहरों का विकास और विद्धी होती है इंडस्ट्रियल सिस्टम अध्योगी क्तंत्र में निवेश प्रक्रम और निर्गत सामिल है निवेश में कच्छे माल श्रम और भूमी की लागत जलकी उप्लब्धता परिवहन विद्धत और अन्य अवसन रचना सामिल है प्रक्रम में कई तरह की क्रिया कलाब शामिल है जो कच्छे माल को परिश्क लागत निवेश हो सकता है प्रग्रमों में उटाई कटाई बुनाई रंगाई और छपाई सामिल है कमीज जिसे आप पहनते हैं वो उत्पादन है इंडस्ट्रियल रीजन्स उद्योगिक प्रदेश का विकास तब होता है जब कई तरह के उद्योग एक दूसरे के निकट इस्थित होते हैं और वो अपनी निकटता के लाब आपस में बाटते हैं विश्व की प्रमुख और द्योगिक प्रदेश पुर्वुत्तर अमेरिका पस्चिमी और मध्य यूरोप पुर्वी यूरोप और पुर्वी एशिया है मुख्य और द्योगिक प्रदेश अधिकांस्ता हश्शी तोश्रकटी बंदिय च्छेत्रों समुंद्री पत्नों के समीप और विशेश तोर पर कोईला च्छेत्र के निकट इस्थित होते हैं भारत में कई अधियोगिक प्रदेश हैं जैसे कि मुंबई पूरे समुगू बंगलौर तमिलनाडू प्रदेश होगली प्रदेश एहमदाबाद वरोद्रा प्रदेश छोटा नाकपूर अधियोगिक प्रदेश विशाखा पत्नम गुंटुर अधियोगिक प्रदेश गु विब्दा मुख्य रूप से तक्निकी पिफलता या संकट उत्पन करने वाले पदार्थों के बेतर्तीब उपियों के अकारण घटित होती है भोपाल में 3 दिसंबर 1984 को लगपक 3 बजे अब तक की सबसे 13 पोड़ाद्योगी दुरघटना है ये एक प्रोड़्योगी की दुरघटना थी इसमें यूनियन कारबाइट के किटनाशी कार खाने से हाइड्रोजन साइनाइट और प्रतिक्रियाशील उत्पादों के साथ-साथ अत्यंत विशाली मिथाई आइसोसोनाइट M.I.C. गैस का रिसाओ हुआ था 1989 में सरकारी सूचना के अनुसार 35,598 वेक्टियों की मृत्यू हो गई थी हजारों लोग जो बच गएं वो आज भी एक या अधिक बिमारी जैसे अंधापन, प्रतिरच्छात अंत्र विक्रिति, आंत्रशोद विक्रितियों आदि से पेड़ित हैं यह आप देख सकते हैं यह राइट साइट में यूनियन कारबाइट फैक्टरी का फिगर 23 दिसंबर 2005 में चीन के गाउ कायों चोंगिंग में गैस कुप विसफोर्ट में 243 लोगों की जान चली गई थी और उसमें 9,000 लोग दिरघटना ग्रस्त हो गए थे और इन स्थानों से 64,000 लोगों को विस थापित किया गया था कई लोग विसफोर्ट के बाद ना भाग सकने के कारण मर गए वो जो समय पर भाग पाए उनकी आखी तवचो और फेफडे गैस से छतिगरस्त हो गई थी रिस्क रेडक्शन मिजर्स घने बसे आवासी छेतरों और अद्योगिक छेतरों से अलग बहुत दूर रखा जाना चाहिए एंड सेकेंड इस उद्योगों के समीब बसने वाले लोगों को दुरघटना होने के स्थिति में विशैले या खतनाक पदार्थों के संग्रहड और उनके संभ़ प्रभावों का ज्यान होना चाहिए आग की चितावनी और अगनी शमन की वैवस्था को उन्नत किया जाना चाहिए विशैले पदार्थों के भंडार और छमता की सीमा होनी चाहिए उद्योगों में प्रदूशर नियंत्रण की उपाई को उन्नत किया जाना चाहिए डिस्ट्रिब्यूशन ओफ मेजर इंडस्ट्रीज विश्व के प्रमख उद्योग लोहा इस्पात उद्योग सूती वस्त्र उद्योग और सूचना प्रद्योगिक उद्योग है लोहा इसपात उद्योग और वस्त्र उद्योग काफी पुराने उद्योग है जबकि सूचना प्रवद्योगी की उद्योग एक नया भरता उद्योग है वो देश जिसमें लोहा इसपात उद्ध्योग अवस्थित है जर्मनी, सयुम्तिराज्य अमेरिका, चीन, जापान और रूस है वस्रोद्ध्योग भारत, होंग कॉंग, दच्छड कोरिया, जापान और ताइवान में सकेंद्रित है सूचना प्रोद्ध्योगी की उद्ध्योग के मुख्यकेंद्र, मध्यवर्थी, कैलिफोनिया के सिलिकॉन घाटी में और भारत के बैंगलोरू प्रदेश में है क्या आप जानते हैं उभरते हुए उद्ध्योग, सनराइज उद्ध्योग के नाम से भी जाने जाते हैं इसमें सूचना, प्रोद्ध्योगी की स्वास्थिलाब, सत्कार और ग्यान से संबंधित उद्ध्योग शामिल है आरेंड एंड स्टील इंडस्ट्री आन्य उद्ध्योगों की तरह लोहा इस पात उद्ध्योग में भी बहुत से निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल है ये एक उद्योग पोशक उद्योग है जिसके उत्पाद अन्य उद्योगों के लिए कच्छे माल के रूप में प्रयोक्त होते हैं उद्योग के लिए निवेश में स्रम, पुंजी, इस्थान और अन्य अवसनरशना के साथ साथ लौऐ अयस्क कःविला और चुना पत्थर कच्छे माल के रूप में समलित हैं लौऐ अयस्क से इस पार निर्माड की प्रक्रिया में कई चरड सामिल हैं कच्छे माल को जोगा भट्टी में रखा जाता है जहां ये प्रगलित होता है इसके बाद ये परिशोधित होता है प्राप्त उत्पाद इस पात होता है जो अन्य उद्योगों में कच्छे माल के रोप में प्रियुक्त किया जा सकता है इस पात कड़ा होता है और इसे असानी से काटा और अकार दिया जा सकता है या इस सितार बनाए जा सकते हैं अलुमीनियम, नीकल, तामबा और जैसे कई धातों को थोड़ी-थोड़ी मातरा में इस पात में मिलाकर इसकी मिश्रिध धातों बनाई जा सकती है आप देख सकते हैं किस तरह से स्टील बनाई जाती है इस फिगर के द्वारा बताया गिया है मिश्रिध धातों इस पात को सामाने का ठोड़ता, दिरता और जंग, प्रती रोधक छमता प्रदान करती है इस पात हमेशा आधुने कुद्यों का मिरुदंड कहलाता है एलग भक सारी वस्तुवन जिनका हम लोग अभोग करते हैं वो या तो लोहा या इस पात से बना है या इन धातों से निर्मे तोजारों और मशीनों से बने है रेल गारी ट्रक और आटो अधिकांस्ता इस पात से ही बने है यहां तक की सेफटी पीन और सुईयां जिनका उपयोग आप करते हैं वो भी इस पात से बनी है तेल कूप इस पात से बनी मशीनों से बेधित किये जाते हैं इस पात की पाइपलाइन से तेल परिवहित किया जाता है खनी जो का खनन इस्पात के उपकर्णों से होता है क्रिशी के यंत्र हमेशा इस्पात के वने होते हैं विशाल भवनों का धाचा इस्पात का बनाए जाता है अठारा सो इस्पी के पूर्व इस्पात उद्योग वहां इस्थित थें जहां कच्चा माल, विदोता पूर्टी और बहता जल असानी से उपलब दे थें 1950 के बाद लोहा और इस्पात उद्योग समुंद्र पतन के निकट सपाट भूमी के विशाल छित्रों में केंद्रित होने शुरू हुए ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इस्पात निर्माण का कारिय इस समय तक बहुत विशाल हो गया और लोह अयस्क विदेशों से आयात करना पड़ता था भारत में लोहा इस्पात उद्योग कच्छा माल सस्ति स्रम एक परिवहन और बच्चार कालाब लेते हुए विक्सित हुए सभी महतपुर इसपात उतपात किन जैसे भिलाई दुर्गापूर बनपूर जमसेद पूर राउर केला बोकारो एक ही प्रदेश में इस्थित हैं जो चारो राज्यों में फैले हैं वो चार राज्ये हैं पश्चिम बंगाल जार खंड ओरीजा और च्छतिस गर्ड भदरा जावती और विजयनगर कंनाटक में विशाखा पटनम आंधर प्रदेश में सलीम तमिलनाडू में अन्य महतपुर इसपात के खेंद्र हैं जो इस्थानियस अंसाधनों का उप्योग कर रहे हैं जमसेद पूर 1947 से पूर्व भारत में केवल एक इसपात का कार खाना था सायंत्र स्थापित किया जार खंड में स्वड रेखा और खर कई नदियों के संगम के समेप साक्ची में सन 1907 में टिसको की सुरवात की गई थी बाद में साक्ची का नाम बदलकर जमसेद पूर रखा गया भगौलिक रूप से जमसेद पूर देश में लोहा इसपात केंद् में सरवाधिक सुविधा जनक स्थान पर है साक्ची को कई कार्णों से सपास सायंद्र स्थापित करने के लिए चुना गया है यह स्थान बंगाल नापूर रेल मार्क पर काली मार्टी स्टेशन से मात्र 32 किलोमीटर की दूरी पर था यह स्थान लोह इसक कोईला और मैगनीज निचेपों के साथ साथ कोलकाता के निकट भी था जहां विशाल बजार उपलब्ध था टिसकों को झरिया कोईला च्छेतरों से कोईला और ओडी साथ और 36 गड़ से लोह इसक चुना पत्थर डोला माइट और ओडी सा 36 गड़ से चुना पत्थर डोला माइट और मैगनीज प्राप्त होता है खरकई और स्वर्रेखा नदियों से पर्याप्त जल्की आप उड़ती होती है सरकारी प्रोसानों से इसे पर्याप्त पुंजी उपलब्द हुई जम सेथ पूर में टिसकों के स्थापना के बाद कई अन्य और इन में सरसायन इनजनों के पुर्जे क्रिशी उपकरर मशीने टीन की चादरे केबल और तार का अथपादन किया जाता हैं भारत में लोहा इस्पात उड्योग के विकास में त्वरित और द्योगुक प्रकाश विकास सुरू हुआ भारती उद्योग के लगवक सभी छेत्र पतिकांस था अपने अधार भूत अवसन रचना के लिए लोहा इसपात उद्योग पर निर्भर हैं भारती लोहा इसपात उद्योग में ब्रिहत समाकलित इसपात सयंत्रों के साथ साथ लगू इसपात मेल भी समलित हैं इसमें द्वित्य कुद्पादक रॉलिंग मील और साहय कुद्योग भी शामिल हैं क्या आप जानते हैं ग्रेट लेक्स के नाम सूपीरियर होरियोन और्टोरियो मिशिगन और इरी हैं इन पांचु जीरों में सूपीरियर जील सबसे बड़ी है जो अन्य की तुलना में उच् स्थित है पिट्सबर्ग यह संयुक्त राज अमेरिका का एक महत पड़ इसपात नगर है पिट्सबर्ग के इस पात उद्द्यों को स्थानिय सुविदाय उपलब्द हैं कच्चमाल जैसे कोला पिट्सबर्ग में ही उपलब्द है जिबकि लॉयस्क मिनेसोटा की लोहे की से प्राप्त होता है जो पिट्सबर्ग से लगभग 1500 किलोमेटर दूर है इन खानों और पिट्सबर्ग के बीच नौपरिवहन का सरवुत्तम मार्ग ग्रेट लेक्स जलमार्ग आता है यह अयस्क के नौपरिवहन हेतु सस्ता मार्ग है ग्रेट लेक्स से पिट्सबर्ग छ आज पिट्सबर्ग में बहुत कम बड़ी इस्पात मिल है यह मिल पिट्सबर्ग के उपपर मोनोगइला और एलगणी नदी के घाटियों में और पिट्सबर्ग के नीचे ऊहिएों नदी के सहारे इस्तित हैं परिश्क्रित इस्थल और जल दोनों मारगोद्वारा बजार में भीजा जाता है पिट्सबर्ग छेत्र में इस पांत मिलों के अतिरिक्त कई अनिकार खानी है ये रेल रेल पर प्रियूप करर और भारी मशीनों के उत्पादन में इस पांत का प्रियोग कच्छे माल के कर दो